Hello everyone, welcome to Topper Brains. आज हम लोग chapter 8 perfect and perfect continuous tenses पढ़ेंगे from the book tune into grammar. तो ये जो चैप्टर है, ये जो बुक है ग्रामर का, ये कोई भी क्लास के बच्चे पढ़ सकते हैं। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ class 8 के बच्चे पढ़ेंगे, class 6, seventh, 8, 9, tenth सारे बच्चे पढ़ सकते हैं, क्योंकि ग्रामर जो होता है वो सबके लिए सेम होता है। परफेक्ट टेंस, परफेक्ट टेंस और कंटिन्यूअस टेंस जो है सबके लिए, वो सबके लिए होता है। तो इस चैप्टर, इस चैप्टर को मैं पढ़ाऊँगा और इस चैप्टर में टाइम लगने वाला है क्योंकि मैं सारे एक्सरसाइज को इसमें आपको सॉल्व करके दूंगा। और पूरे यूट्यूब में किसी ने भी ये ऐसा वीडियो नहीं बनाया है अभी तक, इस चैप्टर का किसी ने सॉल्व नहीं दिया। इससे पहले का चैप्टर्स भले आपको मिल जाएंगे, लेकिन मैं आपको बहुत मेहनत करके इस चैप्टर का सॉल्यूशन देने वाला हूँ, इस चैप्टर को पढ़ाने वाला हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। ईजी लैंग्वेज में मैं बताऊँगा, जिसके लिए आपसे मैं बस ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा ताकि मुझे एक सपोर्ट मिल पाए, क्योंकि मुझे बहुत मेहनत करना पड़ता है आपको एक वीडियो बनाने के लिए और फिर सॉल्यूशन भी देने के लिए, इसलिए मैं रिक्वेस्ट करता हूँ। तो देर ना करते हुए हम लोग इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे इसमें प्रेजेंट परफेक्ट दिया गया है, ठीक है। परफेक्ट टेंस के बारे में तो हम लोग को पढ़ना ही है। पास्ट परफेक्ट दिया गया है, देन फ्यूचर परफेक्ट दिया गया है, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस दिया गया। तो परफेक्ट है और कंटिन्यूअस है, परफेक्ट और परफेक्ट कंटिन्यूअस। तो हम लोग इसको देखेंगे और कुछ एग्जाम्पल्स के साथ भी समझेंगे। तो आप सब्सक्राइब कर दिए होंगे मैं उम्मीद करता हूँ, और वीडियो को भी लाइक कर देंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रेजेंट परफेक्ट, प्रेजेंट का मतलब आप सबको पता होगा, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। प्रेजेंट का मतलब अभी के टाइम पे जो, और परफेक्ट का वर्डली मीनिंग जो होता है परफेक्ट का, कि परफेक्ट मतलब जो एकदम परफेक्ट है, जिसको हम लोग बोलते हैं ना ये लड़का एकदम परफेक्ट है, मतलब पूरा है, मतलब कि इसमें कुछ और चीज़ का ज़रूरत नहीं है, ये एकदम पक्का है। तो इस तरह से हम थोड़ा सा समझेंगे परफेक्ट के वर्ड के मीनिंग को बस। लेकिन वही चीज़ हमको इसमें नहीं देखना है, थोड़ा सा रूल्स है इसमें, थोड़ा ध्यान देना है। और प्रेजेंट परफेक्ट के लिए जो स्ट्रक्चर होता है, जो हम लोग उसका सेंटेंस को बनाते हैं स्ट्रक्चर, तो उसका कुछ स्ट्रक्चर होता है। तो स्ट्रक्चर यहाँ पे बहुत अच्छे से दे दिया गया। तो इस स्ट्रक्चर को अगर आप याद रख लेंगे ना, आपको कभी भी सेंटेंस बनाने में दिक्कत नहीं होगा। तो ये स्ट्रक्चर जो है ये प्रेजेंट परफेक्ट का है, ठीक है। तो प्रेजेंट परफेक्ट में क्या होता है, हैज़ या हैव। देखो बीच में स्लैश है, है ना, या तो हैज़ लगेगा या तो हैव लगेगा। देखो ही she it, आप लोग देखे होंगे ही शी और इट, या फिर कोई नाम है या कोई लड़का का नाम, कोई लड़की का नाम, जो मतलब सिंगुलर है, ठीक है, सिंगल है, उसके साथ हम लोग हैज़ लगाते हैं, ठीक है। ही she it के साथ मतलब हैज़ लगाते हैं, शॉर्ट में समझो, ही she it के साथ हैज़ लगाते हैं, मतलब ही she it जो है वो सिंगुलर है, या फिर कोई लड़का, राम, सीता, ये सब सिंगुलर है, तो हम लोग वहाँ पे हैज़ लगाएंगे, ठीक है। जब प्लूरल का बात आता है तो हैव लगाते हैं, ठीक है। और सेकंड पर्सन में भी हम लोग हैव लगाएंगे, जैसे हैव में हो जाएगा यू, यू के साथ हैव लगेगा, आई के साथ हैव लगेगा। ये आई जो है, आई तो आप बोलेंगे कि ये तो सिंगुलर है, मैं आ-, लेकिन कुछ कुछ चीज़ जो होता है हम लोगों को पढ़ना पड़ता है एज it is जो इंग्लिश में मेंशन्ड है और रूल्स में दिया गया है, एक्सेप्शनल केसेस बोलते हैं उन सबको। तो आई, यू और वी, आई, यू और वी के साथ हम लोग क्या लगाते हैं, हैव लगाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि ही, she, it और कोई नाम वगैरह रहेगा, सिंगल पर्सन रहेगा, तो वहाँ पे हम लोग ही, she, it जो है यूज़ करेंगे और अकॉर्डिंगली ही, she, it के साथ हम लोग हैज़ लगाएंगे, है ना। और जब प्लूरल का बात करेंगे तब हैव लगाएंगे, अ, जैसे यू, आई, आई एक एक्सेप्शनल केस है, एक्सेप्शनल है, आई, आई हो गया, यू हो गया, I have, you have, we have, है ना। तो यहाँ पे हम लोग हैव लगाते हैं। तो हैज़ हैव तो लगेगा ही, साथ में past participle form of verb लगेगा। वर्ब का फॉर्म होता है, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप वो वर्ब का फॉर्म एक बार चार्ट बना लें कॉपी में या फिर इंटरनेट पे देख लीजिए। आपके ग्रामर बुक होगा तो शायद उसमें दिया होगा कोई और ग्रामर बुक में। V one, V two, V three होता है, हर एक वर्ड का तीन फॉर्म होता है, V one, V two, V three, समझे। तो उसको आपको देखना है। और past participle form of verb का मतलब होता है we थ्री, हम लोग we थ्री को यूज़ करेंगे, हैज़ हैव यूज़ होगा, past participle form V three use होगा, ठीक है। तो आइए हम लोग देखते हैं एग्जाम्पल, जब तक देखेंगे नहीं तब तक आप उनको समझ में नहीं आएगा। चलो स्टार्ट करते हैं। To indicate that an action has been completed just now और अ लिटिल वाइल अगो। बोल रहा है कि जब हम लोग इंडिकेट करते हैं कि कोई एक्शन मतलब कोई काम अभी जस्ट कंप्लीट हुआ, has been completed just now, just अभी अभी एक काम कंप्लीट हुआ है या थोड़े ही, थोड़े ही देर पहले कंप्लीट हुआ है, ठीक है, थोड़ा देर पहले, ये कुछ समय पहले कंप्लीट हुआ है। समझ में आ रहा बात? प्रेजेंट परफेक्ट बोला जा रहा है, जबकि हम लोग पहले क्या पढ़े थे पास्ट में। पास्ट का मतलब हम लोग क्या समझते हैं, जो पहले चीज़ कंप्लीट हो जाता है वो पास्ट में चला जाता है, लेकिन जो थोड़ा ही पहले कंप्लीट हुआ है उसको हम लोग प्रेजेंट परफेक्ट में रखते हैं, प्रेजेंट के पास पास, ठीक। एग्जाम्पल देखो, I have bought a new car, मैंने एक कार ले लिया है।
मैंने एक कार ले लिया है, मतलब इससे पता चल रहा है कि हम लोग जस्ट एक कार ले चुके हैं, ठीक है, ले चुके हैं। तो ये प्रेजेंट परफेक्ट में ये परफेक्ट बात बोल रहा है कि मैंने एक कार ले चुका है। Bijoy has complete his homework, Bijoy has completed his homework. तो देखो स्ट्रक्चर कैसे फॉलो हो रहा है यहाँ पे, हम लोग देखेंगे यहाँ पे। देखो आई, आई यूज हुआ है, आई एक एक्सेप्शनल केस है। हम क्या बोले कि सिंगुलर के साथ, सिंगुलर जो रहता है ही सी इट और नाम के साथ हम लोग क्या लगाते हैं, हैज़। लेकिन आई जो है ये भी सिंगुलर ही है, लेकिन यहाँ पे एक्सेप्शनल केस है, आई का केस में नहीं मानेंगे, आई के साथ हैव लगेगा। आई यू वी ये तीन चीज़ है जिनके साथ हैव लगता है। लिख लो आप कॉपी में साइड में, आई यू वी के साथ हैव लगेगा और ही she it और कोई नाम रहेगा, जैसे बिजॉय यहाँ पे नाम है, बिजॉय एक नाम है, सिंगुलर है ना बिजॉय, बिजॉय एक है, तो देखो साथ में क्या लगा, हैज़ लगा, तो सिंगुलर के साथ हैज़ लगता है, प्लूरल के साथ हैव लगता है। सिर्फ आई जो है एक एक्सेप्शनल केस है, इसका बात अलग है। इसके बाद हम लोग दूसरा पॉइंट देखेंगे, to express an action whose time is not given and is not definite. कोई एक्शन को हम लोग एक्सप्रेस कर रहे हैं, बता रहे हैं, समझा रहे हैं कोई काम को जिसका टाइम गिवन नहीं है और वो डेफिनिट भी नहीं है, मतलब बोल नहीं सकते हैं कब हुआ है, है ना, पक्का टाइम दिया हुआ नहीं है इस केस में। तो कैसे होगा इसका, एक सेंटेंस है यहाँ पे, he has painted this, simply बोल दिया ना, ही हैज पेंटेड दिस। देखो स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग, स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग ही यहाँ पे अगर है तो ही के साथ हैव लगेगा या हैज लगेगा, हैज और हैव में से एक ही चीज़ लगेगा, ठीक है, वो हम लोगों को देखना है। ही क्या है, ही जो है वो क्या है, सिंगुलर है, एक पर्सन का बात हो रहा है, तो ही के साथ हम लोग क्या बोले थे, ही she it के साथ हैज लगेगा। तो यहाँ पे ही हैज पेंटेड, और पेंटेड क्या है, यहाँ पे हम लोग पेंट क्यों नहीं लिखें, पेंटेड क्यों कर दिए, ईडी क्यों लगाएँ, क्योंकि यहाँ पे हम लोगों को स्ट्रक्चर में बोला गया है, देखो बाबू यहाँ पे कि पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म यूज होगा, पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म मतलब भी थ्री यूज होगा। तो पेंट, पेंट का भी थ्री क्या होगा, paint paint painted, paint painted painted, V one V two V three, paint painted painted. तो पेंटेड है V three, past participle form of the word, past participle form of the verb, यहाँ वर्ब पेंट है, इसका पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म हम लोग ले लिए painted. He has painted this, उसने ये पेंट किया है, इसमें समय नहीं दिखाया गया है, ये बोला गया है इस पार्ट में। नेक्स्ट जो एक पार्ट है और, to describe a past event which has its effect on the present. कोई पास्ट इवेंट, कोई पास्ट पुराना घटना के बारे में हम लोग डिस्क्राइब कर रहे हैं जिसका इफेक्ट अभी प्रेजेंट के ऊपर भी पड़ रहा है, समझ में आया? पुराने टाइम में कल परसों दस दिन पहले बीस दिन पहले कोई घटना हुआ है जिसको हम लोग डिस्क्राइब कर रहे हैं और बता रहे हैं कि उसका जो असर है वो आज आज के ऊपर भी है। एग्जाम्पल देखेंगे। देखो वी वी क्या है? मैंने बताया प्लूरल है। आई यू आई यू और वी इसके साथ क्या लगता है? हैव लगता है, मैंने बोला है। वी के साथ हैव लगाया और साथ में क्या लगाया? भी थ्री रिसीव का भी थ्री क्या होगा? रिसीव्ड। तो स्ट्रक्चर पकड़ लिया आप लोगों ने। स्ट्रक्चर आप सीख गए। अगर स्ट्रक्चर सीख गए तो नाइन्टी परसेंट काम हो गया। बाकी सेंटेंस रीअरेंजिंग और सेंटेंस रीमेकिंग है। We have received a good response from our clients. इसका मतलब क्या हुआ? हम लोग अपने क्लाइंट से बहुत अच्छा रिस्पॉन्स पाए हैं। मान लो हम कोई बिजनेस कर रहे हैं और हमारा क्लाइंट है तो लोगों से हम बहुत अच्छा रिस्पॉन्स पाए हैं। तो क्या हो रहा है? रिस्पॉन्स जो हम लोग पाए हैं पुराने समय से रिस्पॉन्स पा रहे हैं, है कि नहीं? पास्ट टाइम से रिस्पॉन्स पा रहे हैं और उसका असर जो है वो हमारे प्रेजेंट पे पड़ेगा। So we will continue doing what we are doing. तो हम लोगों को क्लाइंट से अच्छा रिस्पॉन्स मिला, इसलिए हम लोग जो काम कर रहे हैं उसको और भी करते रहेंगे। देखो प्रेजेंट पे असर पड़ा कि नहीं पड़ा, इसीलिए ये भी चीज़ यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है। तो ही सी इट और सिंगुलर पर्सन जो नाम वाम वगैरह रहेगा उसके साथ हैज़ लगेगा, ये ध्यान रखना। आई यू वी के साथ हैव लगेगा, ये ध्यान रखना। नेक्स्ट पॉइंट भी है यहाँ पे, to talk about a continuing state and not an action. बोल रहा है कि कोई कंटिन्यूइंग स्टेट का बारे में बात करना है। जब हम लोग कोई कोई स्टेट के बारे में बात कर रहे हैं, कोई चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं जो कंटिन्यू है, चल चलते ही जा रहा है, लेकिन वहाँ पे कोई एक्शन नहीं है। Example, Suman has been in bed since last night. Suman जो है बेड पे है लास्ट नाइट से। जब भी कंटिन्यूइंग स्टेट रहता है तब वहाँ पे हम लोग बिन यूज़ करते हैं। या तो कंटिन्यूअस टेंस का बात हो, जैसे अभी नीचे हम लोग पढ़ेंगे परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस है ना, उसमें हम लोग देखेंगे बीन कंपलसरी होता है। तो यहाँ पे कंटिन्यूइंग स्टेट यहाँ पे है इस मैटर में, इस चीज़ में, इस टॉपिक में, इसीलिए बीन का यूज़ यहाँ पे किया जा रहा है। वैसे इसके स्ट्रक्चर में हम लोग बीन नहीं देखे हैं, स्ट्रक्चर में बीन नहीं था, लेकिन बीन लगाया गया है। क्यों लगाया गया? क्योंकि कंटिन्यूइंग स्टेट है। जब भी कोई चीज़ कंटिन्यू चलता रहता है तब हम लोग बीन का यूज़ करते हैं। Suman has been in bed, Suman जो है वो बेड पे ही है कल रात से, कल रात से वो कंटिन्यूइंग बेड पे पड़ा हुआ है। तो कंटिन्यू है कि नहीं बेड पे, उठा ही नहीं है बेड से, इसीलिए हैज़ बीन लगाए हैं। देखो सुमन, सुमन सिंगल पर्सन है, इसीलिए हैज़ लगाए, और बीन इसलिए लगाए क्योंकि ये कंटिन्यू चल रहा है।
उसके बाद देखो नेक्स्ट जो एग्जाम्पल है वो है वी। वी के साथ शुरुआत हो रहा, तो वी के साथ मैंने क्या बताया था, आई यू वी के साथ हैव लगेगा और कंटिन्यू चल रहा है इसीलिए बीन लगेगा। We have been friends for ten years, हम लोग दस साल से दोस्त हैं। दस साल से दोस्ती चल रहा है कि नहीं चल रहा है, और आगे भी चलेगा, है ना। दस साल से दोस्ती चले जा रहा है, कंटिन्यू हो रहा है, तो कंटिन्यू हो रहा है तो बीन इसीलिए लगाया गया, और वी हैव इसीलिए लगाया क्योंकि वी जो है वो क्या है, प्लूरल है। आई यू वी के साथ हैव लगेगा। बस इतना दो तीन चीज़ याद रखो, आपका काम हो जाएगा। तो अभी हम लोग क्या पढ़े, प्रेजेंट परफेक्ट पढ़े ना। तो प्रेजेंट परफेक्ट के बाद हम लोग प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस को पढ़ लेते हैं, ठीक है, ये तब जा कर के अच्छा समझ में आएगा। उसी तरह से हम लोग करेंगे, है ना। प्रेजेंट हम लोग प्रेजेंट क्या पढ़े, प्रेजेंट परफेक्ट पढ़े, अब प्रेजेंट कंटिन्यू परफेक्ट कंटिन्यूअस पढ़ेंगे। प्रेजेंट परफेक्ट समझ में आ गया है ना। तो प्रेजेंट परफेक्ट में सिर्फ कंटिन्यूअस जोड़ दो, मतलब यहाँ पे जो कुछ भी होगा वो कंटिन्यू रहेगा, चलता जाएगा। तो यहाँ पे I N G use होगा। हम लोग कंटिन्यूअस टेंस में पिछले वीडियो में भी पढ़ चुके हैं। पिछला वीडियो अगर आपने मिस किया है तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और प्लेलिस्ट में भी वीडियो मिल जाएगा। मैं वीडियो वहाँ पे मेंशन करूँगा, आप ज़रूर देखिए उसको, समझ में अच्छे से आएगा। मैं एकदम डिटेल तरीके से पढ़ाऊँगा, पढ़ा रहा हूँ, इसीलिए टाइम ज़्यादा लग रहा है, इसलिए वीडियो को स्किप मत करना, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। ये चक्कर में मत रहना कि सिर्फ एक्सरसाइज कर लें हो जाएगा, समझो अच्छे से तो एक्सरसाइज खुद भी कर सकते हो, ठीक है ना। तो यहाँ पे कंटिन्यूअस होगा चीज़। देखो तो इसका स्ट्रक्चर हम लोग देखेंगे। स्ट्रक्चर में देखो हैज़ हैव पहले भी था, पहले का स्ट्रक्चर में क्या था, परफेक्ट प्रेजेंट टेंस का हम लोग प्रेजेंट परफेक्ट का हम लोग स्ट्रक्चर पढ़े, याद करो उसमें हैज़ हैव था और बीन नहीं था और पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म था। तो यहाँ पे क्या चेंज आ गया, यहाँ पे बीन लग गया, हैज़ हैव के साथ बीन लगेगा ही लगेगा क्योंकि कंटिन्यूअस है रे बाबा, है ना। और साथ में भी थ्री ना लग करके यहाँ पे प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म लग जाएगा। पहले पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म लग रहा था, इसमें परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस जो होता है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में, उसमें प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म लगेगा, ठीक है ना। देखो अभी कैसे एग्जांपल से समझेंगे हम लोग। To express an action which began some time in the past, past में कोई एक्शन शुरू हुआ है, ठीक है, is in progress at the time of speaking, और वो जो काम है वो अभी भी चल रहा है जब हम लोग बात कर रहे हैं, और and will extend into the future, और फ्यूचर में भी चलेगा, समझे। जैसे अभी मैं अभी बात कर रहा हूँ आपसे वीडियो में, तो मैं बोल रहा हूँ कि कल बच्चे लोग खेल रहे थे और अभी भी खेल रहे हैं, और अभी पता भी नहीं है कि आगे और भी ज़्यादा कितना देर खेलेगा, लेकिन कल से चालू है वो लोग, वो लोग कल से खेल रहे हैं और अभी भी मैं जो बात कर रहा हूँ तो अभी भी खेल रहे हैं और आगे भी खेलेंगे। तो इस तरह का सेंटेंस यहाँ पे बात करेंगे यहाँ, ठीक है, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में। They have been playing for two hours, They have been playing for two hours, मतलब वो लोग खेल रहे हैं दो घंटे से। जैसे हम लोग कैसे बोलते हैं, छत पे हम लोग चढ़ करके वो नीचे देखते हैं और बच्चों को और बोलते हैं कि अरे वो लोग दो घंटे से खेल रहे हैं। इसका मतलब क्या होता है कि अभी भी वो लोग खेल ही रहे हैं, हम लोग उसको देख करके बोल रहे हैं कि वो लोग दो घंटे से खेल रहे हैं। उनको देख करके हम बोलें कि वो लोग दो घंटे से खेल रहे हैं, मतलब वो लोग दो घंटे पहले से खेल रहे हैं, अभी भी खेल रहे हैं जब मैं बोल रहा हूँ, और अभी खेला रुका भी नहीं, अभी और खेलेंगे, है ना, एक्सटेंड इनटू फ्यूचर। तो इस तरह के केस में ये फर्स्ट वाला सेट होता है। और यहाँ पे क्या हो गया, देखो दे, अभी जो मैं बताया था आई, I have होता है, you have होता है, वी हैव होता है, और साथ में आप जोड़ लो दे को भी, दे भी प्लूरल है, है ना, तो दे के साथ भी हैव जुड़ेगा, इसके साथ जोड़ लो आई यू वी और दे, आई यू वी दे, इनके साथ हैव लगेगा ही लगेगा। तो दे हैव हो गया, बीन लगा इसलिए क्योंकि ये कंटिन्यूअस है, और प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म लगाना है प्ले का, ठीक है, साथ में आई एन जी क्योंकि कंटिन्यूअस है, कंटिन्यूअस में हम लोग आई एन जी लगाते थे, याद करो। Next, to indicate an action that finish just a short while ago, कुछ ही देर पहले कोई एक्शन खत्म हुआ है। He has been cleaning his apartment all day, है ना, इसका मतलब क्या हो रहा है, he has stop cleaning now, वो अभी क्लीनिंग बंद कर दिया। कैसे हम लोग किसी को बोल रहे हैं, मान लो कोई लड़का है जो अपार्टमेंट को क्लीन करके आ रहा है हमारे पास, तो हम लोग उसको क्या बोलेंगे किसी और से बात करते हुए कि he has been cleaning his apartment all the day, वो पूरा दिन अपना अपार्टमेंट को क्लीन कर रहा था। He has been cleaning his apartment all day, वो अपने अपार्टमेंट को पूरा दिन क्लीन कर रहा था। इससे पता चल रहा है कि वो अभी क्लीनिंग बंद कर दिया है, उसका क्लीनिंग हो गया है, पूरा दिन कर रहा था, है ना। तो आई होप कि ये समझ में आ रहा होगा। देखो ही है यहाँ पे, ही she it के साथ हैज़ लगा है, कंटिन्यूअस है, दिन भर कर रहा था इसीलिए बीन लगा गया और क्लीन के साथ I N G लग गया। तो प्रेजेंट परफेक्ट और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस हो गया। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे पास्ट परफेक्ट, फिर पास्ट परफेक्ट का कंटिन्यूअस देखेंगे। पास्ट परफेक्ट का क्या हो गया स्ट्रक्चर, पास्ट परफेक्ट में हम लोग हैड लगाएंगे कंपलसरीली, ठीक है, यहाँ पे हैव नहीं है, ध्यान दे दो। प्रेजेंट वाले में ही प्रेजेंट परफेक्ट और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में ही हैव था, हैज़ हैव दोनों। जैसे ही पास्ट की बात करेंगे तो हम लोग हैड का बात करेंगे। जब भी पास्ट का कुछ बात करते हैं, कल का जब बात करते हैं तो हम लोग हैड लगाते हैं, साथ में पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म मतलब वही V three. To denote an action that took place before another action in the past, ये एक कंडीशन है कि कोई एक्शन होता है, ठीक है, before another action in the past. To denote an action that took place before an action in the past.
एक काम हो जाता है कोई और एक काम से पहले, मतलब दो काम का बात हो रहा है यहाँ पे, एक काम हो जाता है दूसरे काम से पहले, ठीक। स्ट्रक्चर हम लोग देख लिए, ये स्ट्रक्चर लगाना है। पहला ही एग्जांपल देख लेते हैं, when we, when we reach the theatre. देखो पहले एक काम यहाँ पे हो गया, ध्यान दो, when we reach the theatre, जब हम लोग थिएटर पहुँचे, एक काम हो गया, थिएटर पहुँचना एक काम हुआ, और इसके बाद दूसरा काम होगा, the doors had been shut. The doors, doors क्या है, प्लूरल है, प्लूरल हो चाहे सिंगुलर हो, सब में हैड लगेगा यहाँ पे, क्योंकि पास्ट परफेक्ट है, पास्ट है, ठीक है। हैड बीन इसलिए लग गया क्योंकि, क्यों लगा been, past participle form of the verb, had के साथ बीन लगेगा, पास्ट परफेक्ट है, ठीक है। यहाँ हैड के साथ भी बीन लगेगा, और मैंने पहले बताया कि कंटिन्यूअस में भी हैव के साथ बीन लगता है, ये देखो ऊपर में कंटिन्यूअस वाले में, और पास्ट परफेक्ट में भी हैड के साथ बीन लगेगा अकॉर्डिंग टू द सेंटेंस. तो यहाँ पे बोला जा रहा है when we reach the theatre, जब हम लोग थिएटर पहुँच गए उस टाइम पे दरवाज़ा बंद हो चुका था, the doors had been shut. To indicate a past hope, to indicate a past hope, पुराने टाइम का एक आशा या कोई उम्मीद है उसको इंडिकेट करना, और डिज़ायर, कोई होप को या कोई चाहत को, कोई उम्मीद था, कोई मेरा डिमांड था पहले, उसको इंडिकेट करना है। दैट हैज़ रिमेन्ड अनफुलफिल्ड, जो मेरा पूरा नहीं हुआ है। तो हम लोग उस तरह के चीज़ों को करने के लिए ये वर्ड यूज़ करते हैं, होप, एक्सपेक्ट, थिंक। हमारा कोई पुराना ख्वाहिश है, पुराना चाहत है, या पुराना कोई हमको चीज़ चाहिए था पुराने समय से, और लो जो चीज़ हमको मिला नहीं है अभी तक, तो वहाँ पे हम लोग होप, एक्सपेक्ट, थिंक लगाते हैं। I had hoped he would get the first prize. मैं पहले सोचता था, पहले से सोच रहा हूँ, मुझे उम्मीद था कि वो उसको फर्स्ट प्राइज मिलेगा। देखो पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म लगाया है, और आई के साथ हम लोग पहले क्या लगाते थे, हैव लगाते थे, लेकिन यहाँ पे पास्ट परफेक्ट, पास्ट का केस हो जाने के वजह से, पास्ट परफेक्ट का केस हो जाने से हैड लगेगा। बोले तो सब में हैड लगेगा यहाँ पे, बीन सब में नहीं लगेगा, लेकिन हैड सब में लगेगा। जो काम हो चुका रहेगा उसमें बीन लगेगा, और बाकी सब जगह में जैसा कंडीशन है वैसा हम लोगों को लगाना है, लेकिन हैड तो लगेगा। तो हम लोग अभी पढ़ लिए हैं पास्ट परफेक्ट का कुछ केसेस, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस अब देखेंगे, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस। तो अभी स्ट्रक्चर हम लोग उसमें देखें क्या कि हैड था, और बीन कंपलसरीली नहीं था, लेकिन यहाँ पे बीन कंपलसरीली रहेगा, हैड बीन, हैड के साथ बीन आएगा ही आएगा, ठीक ना। क्यों आएगा? क्योंकि यहाँ पे कंटिन्यूअस है। मैंने वहाँ भी बोला कि कंटिन्यूअस का केस में बीन जरूर रहेगा, लेकिन बाकी केसेस में बीन रहेगा कि नहीं रहेगा ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन कंटिन्यूअस के केस में ज़रूर बीन रहेगा। परफेक्ट कंटिन्यूअस कोई भी हो उसमें बीन रहेगा। साथ में present participle form of the verb. To express an action that began before a definite moment in the past. Past के समय में कोई डेफिनेट मोमेंट रहा होगा, उससे पहले कोई काम शुरू हुआ, began, had continued up to that moment, और उस मोमेंट तक कंटिन्यू हुआ, चला, was still in progress at that moment, और फिर उसके बाद वो मोमेंट तक वो चालू ही है वो काम, और हैड रिसेंटली फिनिश्ड, और जस्ट अभी फिनिश हुआ है। The student had been cheating when the teacher arrived. Teacher के आने तक स्टूडेंट जो है वो चीटिंग कर ही रहे थे, है ना, कर ही रहे थे, मतलब कंटिन्यूअस है यहाँ पे। तो चीटिंग मतलब पास्ट टाइम का बात है, पुराने समय का बात हो रहा है, कल का बात हो रहा है, कल का जो एग्जाम था उसके बारे में बात हो रहा है। The student had been cheating, student जो है वो चीटिंग कर ही रहे थे, थे व्हेन द टीचर्स अराइव्ड। तो हैड देखो, हैड लगा ही लगा, पास्ट परफेक्ट है ना, पास्ट में हैड लगेगा, और परफेक्ट कंटिन्यूअस, परफेक्ट कंटिन्यूअस होने की वजह से यहाँ पे बीन लगेगा ही लगेगा। और आई एन जी इसलिए लग गया यहाँ पे वर्ब में क्योंकि ये कंटिन्यूअस है, कंटिन्यूअस की वजह से बीन लग रहा है और आई एन जी लग रहा है। ऐसा नहीं है कि बीन सिर्फ कंटिन्यूअस में ही लगेगा, दूसरे जगह में भी लगेगा, मैंने आपको दिखाया जस्ट ऊपर एग्जाम्पल अभी। लेकिन जब कंटिन्यूअस परफेक्ट रहेगा, परफेक्ट कंटिन्यूअस रहेगा, तब तो रहेगा ही रहेगा। The the worried parents had been consulting doctors for at least two weeks. दो सप्ताह से चिंतित पेरेंट्स जो हैं वो डॉक्टर से कंसल्ट कर रहे हैं। हैड के साथ बीन लगाएगा ही लगेगा, हैड बीन, यहाँ पे हैड बीन है स्ट्रक्चर में, हैड बीन, ठीक है, कंसल्टिंग, कंसल्ट के साथ आई एन जी जोड़ दिए हैं क्योंकि कंटिन्यूअस है। इसके बाद फ्यूचर को देखेंगे हम लोग, फ्यूचर परफेक्ट, सब परफेक्ट ही देखना है यहाँ पे। इस स्ट्रक्चर क्या है, फ्यूचर में हम लोग विल शैल आ जाएगा, ठीक है, विल और शैल आ जाएगा। शैल का प्रयोग हम लोग उतना ज़्यादा आजकल करते नहीं है, ये पुराना हो गया है, यूज़ कर भी सकते हैं। आई शैल यूज़ करते हैं हम लोग, आई के साथ शैल करते हैं। वी, विल और शैल दोनों में से कोई एक होगा अकॉर्डिंग टू द कंडीशन, साथ में हैव होगा, समझे। फ्यूचर में, फ्यूचर का जब बात होगा तो वहाँ पे हैव होगा, और पास्ट का जब बात होगा, पास्ट परफेक्ट का, तब हैड होगा। कुछ कुछ चीज़ें जो है वो सब आपको याद रख लेना है। पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म रहेगा। To refer to a completion of an action, कोई काम के होने को हम लोग बता रहे हैं, कोई काम हो रहा है बाय ए सर्टेन टाइम, कुछ समय में, फ्यूचर में, मतलब आने वाले समय में कोई काम पूरा होने वाला है। We will have, we will have submitted our holiday homework by then. हम लोग तब तक कोई समय बता रहा है बाय देन, हम लोग तब तक अपना हॉलीडे होमवर्क सबमिट कर चुके होंगे। फ्यूचर का बात बता रहा, कर चुके होंगे। देखो वी के साथ विल लगा, विल और शैल दोनों में से एक लगेगा, विल हैव लगेगा ही लगेगा, जिस तरह परफेक्ट पास्ट में, पास्ट परफेक्ट में हैड लगेगा ही लगेगा, उस तरह से यहाँ हैव लगेगा ही लगेगा। और submitted past participle form. To express, अच्छा इसमें एक ही एग्जांपल दिया है ना, ठीक है। फ्यूचर परफेक्ट हो गया। फ्यूचर परफेक्ट में क्या था structure, will, will shall plus have plus V three. Future continuous में देख लेते हैं क्या स्ट्रक्चर दे दिया है। विल शैल वही है, हैव बीन, देखो बीन लग गया ना। कंटिन्यूअस जब भी रहेगा, मैं बोल रहा हूँ वही ना, परफेक्ट कंटिन्यूअस जब भी रहेगा तब बीन लग ही जाएगा। वहाँ पे विल था, विल शैल था, हैव भी था, बस हैव के साथ यहाँ पे बीन जोड़ दो। और ये जो था पास्ट पार्टिसिपल, ये हो गया प्रेजेंट पार्टिसिपल, और साथ में जरूर आई एन जी लगेगा, ठीक है ना। यहाँ पे क्यों आई एन जी लगेगा, क्योंकि कंटिन्यूअस है। परफेक्ट कंटिन्यूअस, परफेक्ट कंटिन्यूअस चाहे कोई भी टेंस का हो, हमेशा ध्यान रखो वहाँ पे बीन जरूर आएगा और आई एन जी जरूर आएगा वर्ब के साथ। To express an expression, to express an action which will begin before a given moment. कोई दी, कोई बताया हुआ मोमेंट है, वो भी फ्यूचर में, फ्यूचर में कल परसों आने वाला टाइम में, एक सप्ताह बाद आने वाला टाइम में बताया गया कि अगले मंडे, ठीक है, वहाँ उस समय काम पूरा होने वाला है, और will continue up to that moment, और उस समय तक कंटिन्यू भी रहेगा, and will be in progress even at that moment, और प्रोग्रेस में भी रहेगा, मतलब चालू रहेगा, कंटिन्यू रहेगा। Agro, Argo, sorry, Argo will have been teaching, Argo will have been teaching at the school for two years by the end of this month. इस मंथ के अंत अंत तक एग्रो जो है वो अपना दो साल पूरा कर लेगा इन टीचिंग में। Argo, Argo will have been teaching, पढ़ा रहा है और वो दो साल पूरा कर लेगा। तो अब आ गया है एक्सरसाइज करने का टाइम। तो एक्सरसाइज मैं आपको डिक्टेट कर दे रहा हूँ क्योंकि यहाँ लिखने का जगह है नहीं और आपको ध्यान से सुनना होगा। वीडियो काफ़ी लंबा होता जा रहा है, लेकिन क्या करें, आपको बताना भी होगा और इसका एक्सरसाइज ज़्यादा भी है। ठीक है, आप लोग ध्यान से सुनिए, पेंसिल उठाइए, पेन उठाइए, मैं डिक्टेट करूँगा, आप लिखेंगे। Rewrite this sentences using the tenses specified in the bracket, make other necessary changes. Bracket में जो टेंस दिया हुआ है उसमें बदलना है, और भी कुछ अगर ज़रूरी चेंजेस है करना तो आप कर सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन है बाय द टाइम, सेंटेंस है by the time we reach the school the, the teacher was distributing the question papers, है ना। By the time we reach the school, The teacher was distributing the question paper. एक काम हो रहा है एक काम से पहले, टीचर को स्कूल पहुंच रहा है उससे पहले, मतलब हम लोग स्कूल पहुंच रहे हैं उससे पहले ही टीचर क्वेश्चन पेपर डिस्ट्रीब्यूट कर दे रहा है। ऐसा एग्जाम्पल हम लोग जस्ट ऊपर पढ़े भी थे, है ना। तो हम लोग इसमें लिख सकते हैं by the time we reached the school, आप लिखिए by the time we reached the school the question papers had been distributed by the teacher. The question papers, यहाँ पे आप चेंज कर देंगे, the question papers had been distributed, had been distributed by the teacher. Next जो है question number 2, the girl had been singing since she was 6 years. लड़की जब 6 साल की है तब से वो गा रही है। इसको चेंज करना है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में। द गर्ल हैज़ बीन, लिखो आप लोग, the girl has been singing since she was 6 years old. 3 number, the television actor who is our chief guest is a popular figure. इसको प्रेजेंट परफेक्ट में बदलना है। The television actor who is our chief guest has been a popular figure. Number 4, the young man read the poem that I wrote. Past perfect में बदलना है 4 को। The young man had read, the young man had read the poem that I wrote. Number 5 है we book the conference room for the meeting on Monday, Mondays. Present perfect में लेना है इसको। <clears throat> We have booked, we have booked the conference room for the meeting on Mondays. Number 6 है Miss Burman was asking the students to submit their assignment. Past perfect continuous में ले जाना है इसको। Miss Burman had been asking the students to submit their assignment. Number 7, we were moving from one house to another so frequently that we decided to buy one of our own. Present perfect में बताना है इसको। We have moved from one house to another so frequently that we decided to buy one of our own. Number 8, I was asked to hand over my project before the deadline. Past perfect. I had been asked to hand over my project before the deadline. Number 9 है Priyanka should not speak ill of her own cousin. Present perfect में ले जाना। इल स्पीक करना मतलब बुरा बात बोलना, ill.
9 का हो गया Priyanka should not, Priyanka shouldn't, should not पूरा मत लिखो, एपोस्ट्रोफी एस दे करके लिखो shouldn't. Priyanka shouldn't have spoken ill about her own cousin. उसके बाद नंबर 10 है Arun has learned to play the drums, present perfect continuous. Arun has been learning, Arun has been learning. क्यों लर्निंग कर दिया? क्योंकि यहाँ देखो कंटिन्यूअस है, I N G लगा दिए कंटिन्यूअस में, है ना। अरुण हैज़ बीन, और अरुण एक नाम है, सिंगुलर नाम है, इसीलिए उसके साथ हैज़ लगा है। Arun has been learning to play the drums. इसके बाद fill in the blanks with past perfect और the past perfect continuous tense. Past perfect और पास्ट परफेक्ट continuous टेंस बताना है, ठीक है। तो पहला वाला है Harpreet was angry because someone, और इस वर्ड को यूज करना ब्रेक को। Harpreet, Harpreet was angry because someone, someone had broken, someone had broken, V three, broken V three हो जाएगा, past participle form. My grandparents had been ex, had been regularly, had been exercising regularly. यहाँ पे क्या होगा, my grandparents had been exercising, had been exercising regularly until last year. The employees parked their cars on the road because the parking lot, because the parking lot had flooded, had flooded with water due to the rain. 4 number क्या है यहाँ पे, invite. We were invited, we were invited to the concert by the organisers. Number 5 Abby, यहाँ पे क्या है, compose. Abby, Abby had been composing, Abby had been composing music until last year. 6 number last month my mother, यहाँ पे क्या है पता नहीं चल रहा क्या है यहाँ पे, बी या बाय, हाँ बाय है यहाँ पे, B U I by. Last month my mother, यहाँ पे बाय का क्या हो जाएगा, हैड बॉट। देखो पास्ट परफेक्ट में ले जा रहा है तो हैड लगाएंगे ना। और, अ, देखो last month my mother had bought 2 pairs of shoes for hers, herself.
Number 7, the patients in the emergency room, यहाँ पे क्या है, wait. The patients in the emergency room had been waiting, had been waiting for the strike to end so that the doctors would attend the, attend them. Number 8, we, यहाँ पे नॉक है, नॉक से हम लोगों को बनाना है। We had been, we had been knocking, we had been knocking on the door for about 2 hours but there was no answer. Number 9, by the time I finished cleaning up the house the pigeons had been making, pigeons had been making, make से had been making a mess in the balcony. Number 10, my laptop had affected, my laptop had affected by a virus and needed to be replaced, क्योंकि अफेक्ट है। बी नंबर को हम लोग देखेंगे, join this sentences using the past perfect tense. दो दो सेंटेंस दिया हुआ, दोनों को पास्ट परफेक्ट टेंस के साथ जोड़ना है और कुछ और करेक्शन है, कुछ और चेंजेस करना है तो भी कर सकते हैं। पहला वाला किया जा चुका है, दूसरा से हम लोग देखेंगे। Monisha, Monisha took out cookies from the oven, full stop, there was a power failure. तो इसका क्या होगा, लिखो आप लोग। Monisha had been taking out the cookies from the oven since there had been a power failure. तो जैसे ही मोनिशा कुकीज़ निकालती है ओवन से, उसके बाद से सिंस लगाया इसने, since there had been a power failure, इसलिए वहाँ से पावर फेलियर हो गया, बिजली चला गया। थर्ड वाला है I reach the market the curfew was announced. When I reached the market the curfew had been announced. The parents were seated for the function, it began to rain heavily. When the parents were seated for the function it had been raining heavily. बच्चों प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। मैं बहुत मेहनत कर रहा हूँ आप लोगों के लिए और आप लोगों को बहुत हेल्पफुल होने वाला है, इसीलिए चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा और आगे आपको और भी वीडियोस मिलेंगे। इसी बुक का ये बुक पूरा करवाऊँगा मैं, ठीक है। इसीलिए वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मुझे भी एक सपोर्ट मिलना चाहिए, नहीं तो फिर मैं इतना मेहनत कैसे करूँगा। मुझे सपोर्ट मिलना चाहिए आप लोगों का, आप लोगों का प्यार चाहिए मुझे। आप लोग सपोर्ट कीजिए मुझे, तभी तो मैं आगे बढ़ पाऊँगा, आप लोगों को और पढ़ा पाऊँगा। Number 5, the staff open the museum doors, the people rushed in. The staff had been opening, had been opening the museum doors when the people rushed in. Number 6, I fell asleep, I revise the lesson. I fell as, इसका आंसर है I fell asleep when I had been revising the lesson, when I had been revising the lesson. 7, I finished working on my project. I asked the door, I asked the doctor to schedule my surgery for the following week. Number 7 miss हो गया ना। The twins went to bed, the twins went to bed, the father lay down on the, on the, क्या है ये तो समझ में ही नहीं आ रहा। द ट्विंस, इसका आप लोग ऐसे कर लो, the twins had gone to bed when father, जो भी है यहाँ पे वो लिख लो, ठीक है। व्हेन, नहीं ये वाला तो ठीक है, ये हो गया। Apoorva arrived, we started the meeting. Apoorva arrived, we started the meeting, तो क्या होगा इसका, when Apoorva arrived we had started the meeting. फिर उसके बाद लास्ट वाला है, the child woke up, the child woke from sleep, he cried for his mother. When the child woke from sleep he had been crying for his mother. अच्छा, क्वेश्चन नंबर 8 का भी बता देते हैं, इसका लिखो, when I finished working on my project I had been, I had asked the doctor to schedule my surgery for the following week. Number C, number C का है, हमें fill in the blanks using the future perfect tense यहाँ पे डालना है। तो फ्यूचर परफेक्ट टेंस काफ़ी इजी होगा आप लोगों को, सब में हैव लगेगा, यहाँ पे हैव तो सब में लगेगा, फ्यूचर वाला में फ्यूचर परफेक्ट जो है उसमें सब में हैव लगता है, तो विल हैव सब में ही लगेगा, ठीक है। When we visit Kenya next year the cubs, the cubs will have grown. हम लोग नेक्स्ट ईयर जब केनिया विजिट करेंगे तब कब्स जो है, बच्चे कब्स जो है वो बड़े हो गए होंगे, ग्रो हो जाएंगे। Will have grown. I am certain Ashish will have, यहाँ पे will have, sorry will I, I am certain Ashish will not have finished, यहाँ पे हैव फिनिश्ड होगा, नॉट तो है ही, और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे विल हो जाएगा, आशीष विल, आशीष विल फिर नॉट फिर have finished. By the time you come to pick me up, by the time you come to pick me up I will, I will have slept, S L E P T, sleep का स्लेप्ट। फोर का क्या होगा? I shall have enrolled, I के साथ शैल लगा सकते हैं आप, विल भी चलेगा शैल भी चलेगा। I shall have, I shall have enrolled, enrol का enrolled, E N R O double L E D हो जाएगा, enrolled in the college. Five का in a week from now the interns will have understood, will have understood the dos and don'ts of the organization. He shall have, he shall have, उसके बाद not, he shall have not, यहाँ पे हो जाएगा moved, M O V E D, moved. By the time we reach the party venue, by the time we reach the party venue, they will have spoken, they will have spoken with each other. The president of the students union, the president of the students union will have delivered, will have delivered, सब में हैव होगा क्योंकि फ्यूचर का बात हो रहा है यहाँ पे, perfect future. By next October Sarita, by next October Sarita will have been a teacher for 5 years. यहाँ बी है इसीलिए बी का बीन हो गया, ठीक है। By next October Sarita will have been a teacher, एक टीचर हो जाएगी। By this winter Abhay will have released, Abhay will have released his soundtrack. Technology shall have advanced, technology shall have advanced a great deal in 50 years from now. His friend is careless. She will have, she will have spent, यहाँ पे होगा will have spent, will have spent, S P E N T, spent. अब यहाँ पे एक पिक्चर दिया गया है, पिक्चर पे क्या बोल रहा है, look at this picture, make up a story, एक स्टोरी बताओ, tell it to your partner using the perfect and perfect continuous tenses. तो परफेक्ट जो अभी पढ़े, परफेक्ट और परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंसेस, उसमें से इसमें इस स्टोरी को बताओ अपने फ्रेंड को, कुछ इसमें सेंटेंस बना दो। जैसे आप इसमें क्या यूज़ कर सकते हो, या यूज़ करो ऐसे कि, अ, we had been, uh, we had been watching a cricket match, we had been watching a cricket match. उसके बाद दूसरा पॉइंट यहाँ पे ये बन जाएगा, the batsman had hitted his first six, The batsman had hitted his first six. He had broken the bottles of cold drinks. He had broken the bottles of cold drinks. They have been playing for 2 hours. They have been playing for 2 hours. तो ये चैप्टर यहाँ पे ख़त्म होता है। एक्सप्लेनेशन कैसा लगा ज़रूर फीडबैक दीजिए, मुझे भी समझ में आना चाहिए आपको कैसा समझ में आ रहा है या नहीं। और कमेंट कीजिए, अपने फीडबैक शेयर कीजिए, दोस्तों को वीडियो शेयर कीजिए ताकि सबको हेल्प हो पाए। और जाते जाते सब्सक्राइब करना मत भूलिए प्लीज़, और रेस्पॉन्स अच्छा दीजिए तभी मैं आगे पढ़ा पाऊँगा अच्छे से। और लाइक करना मत भूलिए, बच्चे और लाइक करना भूल जाते हैं। तो बहुत अच्छा लगा आप लोग वीडियो को देखें, यहाँ तक बने रहें। नेक्स्ट वीडियो जल्द ही आने वाला है। ये वीडियो देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद और thanks. Have a nice day.